जोरे अंग्रेज चले जाएं और उसके अद्भूरों के कंपणी इस तरह स्थापित हो जाएं कि अंग्रेजों के समय से भी बत्तर, जुल्म, शोशन और विभत्स घटना हैं हमारे सामने इस तरीके से आती रहें जो एक तरीके से जनता के बीच में या ऐसे लोगों के बीच में जनम दिलाया जाता है ये राजनीतिक नफरत कहेंगे और ये हमें सड़क से लेके संसद तक नजर आती है हमेशा कोशिश की है कि धर्म को एक मोहरा बनाकर लोगों को आपस में बाटने की लोगों को आपस में लड़वाने की संसद में दिखाई पड़ता है संसद जिसको मंदिर माना जाता है लोकतंतर का लोगतंत्र के मंदिर के अंदर ही जब लोगों के बीच में नफरत के बीच को बोया जा रहा है और हमारे देश के प्रधान मंत्री कुछ मुसल्मान ओरतों को राखी बांते हुए दिखावे की राजनीती करते हुए नजर आ रहे थे कि ये इनके बीच में कोई बंधुत्व ह उसी समय हमारी एक मुसल्मान बहन बिल्की इस बानू जिसके साथ बहुत बरबरता के साथ गुजरात के दंगों के दौरान उसके साथ गैंग रेप होता है उसके छोटी बच्ची को पथर उसके हत्या कर दी जाती है उन हत्यारों को उन गैंग रेपिस्त को उन बलातकारिय उनको बरी किया था, तो इस सरकार से तो कोई उम्मीद है ही नहीं, अगर आपस में इस सरकार जिस तरीके से राजनीती ही करती है और सामप्रदाइक गंगे फैलाती है, जब इस तरीके की भटकावे, भटकावे की नफरत की राजनीती को हम जमीनी स्तर पर कुचल सके, खतम कर सके, अगर हमें कोई भटकाने की, भटकाने की और हमें लडाने की और हमारे अंदर नफरत बोने की कोशिश कर रहा है तो इस नफरत को तोड़ने के लिए भी हमें ही आगे आना पड़ेगा नमशकार, मैं हूँ नूर जहां आपके साथ और हम इस वक्त मौझूद हैं विश्विध्याले में जहां पे 12 घंटे की भूकरताल जारी है जहां पे भूकरताल की जा रही है जो दिल्ली के सुन्दर नगरी में एक यूवक को मंदिर से केला चुराने में पीट-पीट के हद्या कर दी गई पोल पे बांद के तो उसी को ल देश में जब हम बात कह रहे हैं तो सही बात है समाज में बना हुआ है और इसका एक रूप हमें दिखता है सुन्दर नगरी की इस घटना में और जिस तरहें से बेदर्दी से उस बच्चे को पीटा जा रहा है ठीक है आसपास खड़े लोग मूख होकर तमाशा देख रहे तो ये हमारे समवेदनाओं को ठेस पहुचाने वाला वीडियो था और हमारे भावनाओं को आहत करने वाला और समाज में नए तरीके के तनाओ पैदा करने वाला तो हम इस सामपरदाइक माहोल के खिलाफ हैं हम इस सामपरदाइक तनाओ के खिलाफ हैं हम कौमी एकता हम कौ कि हमले किसी धर्म विशेश के वैक्ति पर नहीं होने चाहिए, हम इसका भर्चना करते हैं और इसी कारण से आज हम यहाँ पर एक अंशन में यहाँ बैठे हैं तो जो यह भू करताल को लेके जो आप कर रहे हैं तो आपने 2 अक्टूबर का दिन ही क्यों चुना देखिए बीते दो दिनों में जो गटना हुई है उस गटना के क्रम को जब हम देखते हैं तो भारत के इतिहास का जब सबसे दर्दनाक संप्रदाइक तनाप का दौर रहा है दो दिन पहले हुई है तो उस दिन में हम 1947 में संप्रदाइक दंगों को रोकने में जो उनकी विरासत रही है वो सकता है लोग उनसे समयतों असमयतों तमाम दूसरे मुद्धों पर लेकिन जो संप्रदाइक तनाप को रोकने के लिए संप्रदाइक दंगों को रोकने के लि चाहे अंच चाहे पेटा में हो झाहे झाहें पयदा भर्याश का सरकार के दृकर के दृकर दृकर के न वुडबा ही लिए कि हम एक समाज के टौर पे हम समय करनी चाहिए हमें सर्मींदा समाज के तोर पेड़ ना चाहिए, कि हम एक कैसे समाज में जी रहे हैं। जहां मानुवियता की भावनाय यह सब्सक्रांद करे 5, टो ये अपने एक चिंथा की बास है और इस कर लोगों की जthenित जो लोगों की जो असली मुद्द्थ है उन मुद्दों के साथ आए और आपसी भाईचारा कौम एकता का जो हमारी परंपरा रही है साजी सहादत और साजी बिरासत के परंपरा रही है उसा आगे बढ़ है तो जो ये 12 गंटे से भूकरताल चल रही है तो इसमें आपने अभी तक कुछ भी नहीं खाया है जी नहीं आज सुबा के 9 बजे से आज रात के 9 बजे तक हमने ये 12 गंटे का चात्र अंशन आयूजित किया है ये पहला कदम है बहुत आगे हमें और बहुत सारी चीजें करने की जरूरत है और हम करते भी आये हैं हम अलग-अलग जो इलाके हैं जो मुस्लिम बहुल, हिंदू बहुल, जहां पर लोग साथ मे रह रहे हैं वहाँ पर भी हम लोगों के बीच में अलग-अलग पहल, अलग-अलग कैमपेंग करते रहे हैं कौमी एक्ता के लिए हम हर साल जिस दिन रक्षा बंदन का त्योहार हमारा देश मनाता है उस दिन हम कौमी एकता का धागा बानते हैं जहां हमा मस्जिद पर अलग-अलग इलाकों में जहां पर दोनों समुदाय के लोग एक साथ रहते हैं आलग-अलग रहते हैं पर हम कौमी एकता का धागा का आज से नहीं कई सालों से बानते हैं क्योंकि देखिए आज ये जो घटना हमारे सामने आई है सुंदरनगरी के इलाके से ये एका की घटना नहीं है जब हमारे देश के संसद में एक नेता दूसरी मजभब के नेता को मुसलिम समुदाय के नेता को और इस तरीके के अपशब्द इस्तिमाल करते हुए भयमुक्त महौल में संसद में दिखाई पड़ता है संसद जिसको मंदिर माना जाता है लोकतंतर का तो लोकतंतर के मंदिर के अंदर ही जब लोगों के बीच में नफरत के बीच को बोया जा रहा है और उसको सैंक्षन दिया जा रहा है उसको सरकारों का समर्थन दिया जा रहा है पीछे बाकी निता बाकी MP हसते हुए नजर आ और उन पर कोई भी कारेवाही नहीं की जाती है वो भैमुक्त माहौल में इस तरीके की बयान बाजी करने के लिए और लोगों के अंदर नफरत के बीच बोने के लिए जब मौजूद हैं उसी का हमें एक परिणाम स्वरूप इस तरीके से हमें जमीनी स्तर पर ये सुंदर नगरी की घटना यूपी में चाहे एक छोटे से बच्चे को एक स्कूल के अंदर मुसल्मान बच्चे को बाकियों से पिटवाया जाना हो पिछले साल हमने देखा आजादी का अमरित महुत सब ये देश मना रहा था इनके बीच में कोई बंधुत्व है भाई बंधुत्व है उसी समय हमारी एक मुसल्मान बहन बिल्की इस बानो जिसके साथ बहुत बरबरता के साथ गुजरात के दंगों के दौरान उसके साथ गैंग रेप होता है उसके छोटी बच्ची को पत्थर उसके हत्या कर दी जाती है उसके परिवार के कितने जनों के हत्या कर दी जाती है उन हत्यारों को उन गैंग रेपिस्त को उन बलातकारियों को तो माला पहना कर इसी सरकार ने उनकी सजा माफ करते हुए उनको बरी किया था तो इस सरकार से तो कोई उम्मीद है ही नहीं कि किसी तरीके की कौमी एक्ता की मैं बहुत लोगों के असल मुद्वों पे राजनीती की बात करें तो हमारी यहां से यह हमारी पहल कदमी है कि सबसे पहले एक समाज के तौर पर भी हम शर्मिन्दा हैं कि हमारे समाज में सरीके की घटना हैं हमारे सामने हो रही हैं जहां पर आम लोग इस तरीके की घटनाओं में सम्मिलित पाए जा रहे हैं तो सबसे पहले हमें अपने मस्तिश्क को इस तरीके की राजनीती से डिकॉलनाईज करना पड़ेगा। कई बार ये बात कहीं जाती है कि भटकावे की राजनीती, बटवारे की राजनीती, फूट डालो और राजकरो की राजनीती के वाल अंग्रेज करते आ रहे थे, ऐसी बात नहीं है। किसे आती रहें? तो इसलिए उनके आदर्शों को, उनके संघर्ष को, उनके सपनों के भारत को आज हमें ध्यान करते हुए ये बात समझने की जरूरत है कि हम एक दूसरे के साथ, अलग-अलग कौमों में एक दूसरे के साथ मिलकर ही अपने असल मुद्दों पर हम किसे आती हैं, वो धर्म की राजनिती कर रहे हैं, देखिए केवल मोदी जी की बात नहीं है, आप इतिहास गवा रहा है, चाहे राजा हो, चाहे माराजा हो, चाहे अलग-अलग सरकारे हो, चाहे कोई ब्रिटिश कमपनी हो, लोगों ने हमेशा कोशिश की है कि धर्म को एक म लोग शब्द है, उसको आप बनाते हैं, उसको आप कमप्राइज करते हैं, आप इस डिमोकरिसी के पिलर्स हैं, ये सरकारे इस डिमोकरिसी की पिलर्स नहीं हैं, तो आपको आप इस लोगतंतर की जीवात्मा, आपको इस बात को समझने की जरूरत है, कि अगर हमें कोई खौफ रहेंगे हम सुरक्षित रहेंगे हम एक बहतर भारत में जी पाएंगे तो ऐसा संभव नहीं होगा जिस बहतर भारत बहतर समाज की आप कल्पना करते हैं सपना देखते हैं जिस बहतर रोजगार के बारे में आप सपना देखते हैं बहतर शिक्षा का सपना देखते हैं और असल मुद्दों पर हम सरकार को अपनी मांगों को अपने अधिकारों को हमें हासल करने के लिए हम मजबूर कर पाएं तो अब क्या करेंगे अगर आपकी मांगे नहीं पूरी की जाते हैं देखिए ये हम लोग जमीनी स्तर पर संगर्ष में केवल घटना के समय होने के बाद से हम शामिल नहीं हुए हैं इस देश में ये वो देश है जहां पर चाहें शिक्षा हो इस उनिवर्स्टी में एडमिशन ले पाना हो स्कूल तक पहुंच पाना हो हर एक अधिकार जनता ने लड़कर जीता है और उस संगर्ष में हिंदू भी शामिल रहा है मुसल्मान भी शामिल रहा है हर समुदाय से आने वाली महिला आदमी बच्चे सभी शामिल रहे हैं सबी के लिए एक बहतर रोजगार कादिकार हो, जहांपर सबको न्यूनितम वेजज मिले हैं, जहांपर वर्कप्लेस पर लोगों को वर्कप्लेस राइट्स मिले हैं, जहांपर यह हायर और फायर की जो कॉर्पोरेट फ्रेंडली नीती है, इसको खतम किया जाए, लोगों को परक्षित माहौल में एक ऐसा समाज मिले, जहांपर वो एक बहतर व्यक्ति बन पाएं, उनको शिक्षा मिले, उनको शिक्षा के दौरान वो इस काबिल बन सकें कि अपने समाज में एक बहतर रोजगार हासल करते हुए समाज को बहतर बना पाएं, तो उस तरीके के समाज ब से स्टूडेंस से यूद से अपील करते हैं कि जुड़िये इस समाज बदलाव की इस संघर्ष में जुड़िये अगर आप नहीं जुड़ेंगे तो इस भ्रहम में रहना प्लीज छोड़ दीजे कि इस तरीके की समाज में नकारात्मक बदलावों से आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा आप समाज की बहतरी के संघर्षों में जिस अनुपात में हमारा पार्टिसिपेशन बढ़ेगा उसी अनुपात में हम समाज को बहतर तरीके से बदलते हुए देख पाएंगे कब तक की बहुजन समाज के लगों दफ के जीते रहेंगे देखिए अभी जिस तरीके से यह घटना घटी है नंदनगरी की सुन्दनगरी की जिसमें एक मुस्लिम वेक्ती ने मतलब परशाद खाने पर मतलब उसको इतना पीटा गया कि उसकी मौत तक हो गई तो यह देखन कि जिस तरीके से ये पहले भी आजादी के 1947 में तब भी सामप्रताइक दंगे बहुत बुरी तरीके से एक दूसरे को हिंदू-मुसल्मान मार काट कर रहे थे और उसको उकसांत करने के लिए लोगों ने आंदोलन किया हिंदू-मुसल्मानों ने एक जुट होके जो लड़ पहर्ष में कौमी एकता की बात को कहते हुए ये कहा कि हम जब तक एक साथ होके नहीं लड़ेंगे क्योंकि हम लोगों को ही किसी का भी बच्चा हो चाहिए हिंदू का चाहिए उन दोनों ही बच्चे को आगे चलके अगर बिमार होते हैं उनको स्वास्त की विवस्था चाह सिलसिला तेजी से बढ़ता हुआ इस समाज में दिखा है जो सरकार है वो आपकी बात सुनेगी देखे ये सरकार से ज्यादा हमें अपने जनता में जो लोग जिनोंने ये उमीद करके कि हम अपनी जो लड़ाई जीते हैं उसको बचाए रखने के लिए और आगे अपना समा सरकारों को जीतना पड़ेगा क्योंकि देखे हम आपस में लड़ेंगे तो हम सरकार से नहीं लड़ पाएंगे कि हमें भी शिक्षा चाहिए आपस में लड़ेंगे तो हम अपने रोजगार की बात नहीं कर पाएंगे महिला सुरक्षा की बात नहीं कर पाएंगे और इस तर आपस में हम लड़ लेंगी, तो हमारी बाकी के जो मुद्दे जो जाहिर से बात है, दोनों हिंदों, मुसलमानों, किसी भी धर्म का उनको चाहिए. एजुकेशन में जिस तरीके से higher education में पहुचने वाले लोगों की संख्या कम है बहुत कम संख्या में student पहुच रहे हैं और नहीं पढ़ेंगे नहीं आगे बढ़ेंगे इस चीजों को नहीं समझेंगे तब तक हम इनी जगडों में फसे रह जाएंगे और यह हम पूरी जो भ अधिकार हासिल के उसको बचाने के लिए और आगे के अधिकार को पाने के लिए भी हमें बहुत बड़ी संख्या में सड़क पर उतरना पड़ेंगे बिल्कुल ऐसा पहले भी हुआ है और अभी भी ऐसा नहीं है कि बदलाव नहीं हुआ है लड़ाई में भले कि कितने ब125 लोग अपनी सम वेद्णा उ को तुनों निखो देंगे वही सरकार को खत्म कर देना चाहती और इसको हम इस तरीके से एसे असानी से जाने नहींcat स्हाँ जो हमारी कौमी एक ता है उसको हम आगे ले करके और हम साथ मेरा यह शंदेश देंगे उसी को लेके ये नियाय दिलाने के लिए भूकरताल कर रहे हैं तो आगे की जानकारी के लिए बने रहे हैं हमारे साथ